So welcome back to the channel दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में Backtest Trader में। और आप सभी को, आप सभी ट्रेडर को 2023 की नए वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएँ। तो आज के इस वीडियो लेक्चर में हम price actions course what is technical analysis और उसमें सबसे पहले जानेंगे हम support और Resistance को। तो support Resistance हम तीन प्रकार से मान सकते हैं। पहला support Resistance होगा हॉरिजॉन्टल लाइन के आधार पर, दूसरा support Resistance होगा ट्रेड लाइन के आधार पर, तीसरा support Resistance होगा आपके चैनल के आधार पर। तो सबसे पहले what is technical analysis, देखिए टेक्निकल एनालिसिस क्या है, वो एक स्टडी है प्राइस एक्शन को, मार्केट के एक्शन लेने के तरीका को हमें स्टडी करना है, उससे बोला जाता है टेक्निकल एनालिसिस। तो ये कैसे होता है, ये होता है प्रीवियस चार्ट के, प्रीवियस चार्ट में जो चीज़ें हुई है उसको हम लोग फोरकास्टिंग करके हम प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि फ्यूचर में क्या हो सकता है। जिस प्रकार से जो मौसम के वैज्ञानिक होते हैं कि वे बता देते हैं कि आने वाले समय में बारिश कहाँ पर हो सकती है, क्या मूवमेंट हो सकता है, उसी प्रकार से वे पास्ट के एक्सपीरियंस को देख करके स्टडी करके आने वाले फ्यूचर को प्रेडिक्ट करते हैं। तो इसी है, इसी को बोला जाता है टेक्निकल एनालिसिस शेयर मार्केट भाषा में, स्टॉक मार्केट की लैंग्वेज में। तो एक मार्केट के एक्शन लेने के तरीके को हमें डिसाइड स्टडी करना है, उसे बोलते हैं टेक्निकल एनालिसिस। अब इसमें क्या चीज़ें होती हैं, तो इसमें तीन चीज़ें होती हैं। टेक्निकल एनालिसिस में होता क्या है, प्राइस मूव करता है, ट्रेंड में मूव करता है, ठीक है, ट्रेंड में मूव करता है, चाहे अप ट्रेंड हो चाहे डाउन ट्रेंड हो, ठीक है। अब आता है प्राइस क्या करता है, हिस्ट्री रिपीट इटसेल्फ है, मतलब कि प्राइस में जैसे यहाँ पर support हुआ रहेगा, अब प्राइस दोबारा यहाँ पर आएगा तो वहाँ पर फिर बाइंग आएगी, और फिर यहाँ पर अगर सेलिंग आएगा तो फिर यहाँ पर सेलिंग आएगी। तो यानी कि ये क्या करता है, हिस्ट्री को रिपीट करता है, ठीक है। दूसरा पॉइंट समझ में आ गया। तीसरा है आपका प्राइस एक्शन। देखिए प्राइस जैसे ना इसे इस तरीके से मूव कर रही है तो उसका एक ऊपर जाने का तरीका है, जैसे वो ब्रेक करेगा तो रिटेस्ट करके जाएगा, या फिर ये स्विंग, ये क्या करेगा यहाँ से जैसे साइड में चल रहा है तो यहाँ से स्विंग करके भी ब्रेकआउट कर सकता है, ठीक है। तो इसका एक्शन लेने का तरीका है जिसे हम टेक्निकल एनालिसिस के अंदर आता है। प्राइस, प्राइस जो है ना ट्रेंड में मूव करता है, हिस्ट्री रिपीट्स करता है अपने आप में, और एक्शन लेने का इसका तरीका है जिसे टेक्निकल एनालिसिस के अंतर्गत आता है, ठीक है। अब देखते हैं इसमें तो मार्केट एक्शन डिस्काउंट एवरीथिंग। देखिए मार्केट में जो एक्शन लेता है ना वो उसका डिस्काउंट सब कुछ ही है। तो सबसे पहले डिस्काउंट प्राइस में लेना है कोई भी चीज़ को, इसलिए हमें टेक्निकल एनालिसिस करना आना चाहिए। तो इसका मतलब क्या है, जैसे कि वो होता है डिमांड और सप्लाई पे, जैसे कोई चीज़ की डिमांड है कोई चीज़ की डिमांड अभी ज़्यादा है और उसका सप्लाई कम आ रहा है तो जाहिर सी बात है वहाँ पर बाइंग प्रेशर आएगा, ठीक है। यदि कोई चीज़ का रेट ज़्यादा है और डिमांड ही नहीं है, उसका रेट जो है ना डाउन जाएगा। तो ये डिमांड और सप्लाई पे होता है, इस बात को हमेशा ध्यान में रखिए। इसी को बोला गया है price action, market action, discount, everything. अब आता है चार्ट कंस्ट्रक्शन। तो तीन प्रकार से चार्ट को हम देखते हैं, लाइन चार्ट, बार चार्ट और कैंडलस्टिक चार्ट। तो सबसे ज़्यादा फेमस है कैंडलस्टिक चार्ट ही है। अब देखते हैं कि support और Resistance ये कैसे काम करते हैं। या आप इस स्ट्रक्चर को समझ जाते हैं तो आपको किसी और वीडियो को देखने की ज़रूरत नहीं होगी। तो सबसे पहले पॉइंट आउट करते हैं कि मान लो जाए प्राइस कहीं सौ रुपये से नीचे आ रहा है, ये नब्बे रुपये पे support लेता है, ठीक है, ठीक है। अब फिर प्राइस जो है नब्बे रुपये से फिर ऊपर जाती है, कितना, ये नाइन्टी, नाइन्टी फोर जाती है। फिर प्राइस यहाँ से सेलिंग आता है, फिर नब्बे रुपये में support लेता है और फिर प्राइस जो है ना नाइन्टी टू जाता है, ठीक है। अब प्राइस जो है ना इस नब्बे रुपये को ब्रेक कर देती है, ठीक। पहला बात समझ में आ गया। यहाँ पर मतलब क्या थे, यहाँ पर बायर हैं, हम लोग इस पॉइंट को हॉरिजॉन्टल लाइन से ड्रा कर देते हैं, ठीक है। अब आगे देखते हैं। अब पॉइंट क्या करता है, ज़बरदस्त तरीके से नीचे आता है और ये नब्बे रुपये को ब्रेक करके हम मान सकते हैं इसे अस्सी रुपया, ये अस्सी रुपया पे support लेता है, पॉइंट बी पे अस्सी रुपये पे support लेता है और प्राइस जो है ना हल्का सा बायर यहाँ पर एक्टिव होता है, फिर प्राइस जो है ना नीचे आ जाता है, यानी कि इस अस्सी रुपये को ब्रेक कर देता है और प्राइस जो आ जाता है आपके सत्तर रुपये पर। तो ये सत्तर रुपये का प्राइस हो गया आपका से पॉइंट सी। अब यहाँ पर देखिए बायर एक्टिव हुआ है, यहाँ पर बाइंग आया और यहाँ पर भी बाइंग आया। तो देखिए, तो जब भी प्राइस जो है ना, देखिए पॉइंट सी में जहाँ से बायर एक्टिव हुआ है, अब प्राइस इसको कहाँ तक लेके जा रहा है, पॉइंट बी तक। तो पॉइंट बी तक जाने से पहले जो पॉइंट का बी में जो बायर आया था वो यहाँ पर रिकॉर्ड का काम करेगा, ये यहाँ पर Resistance का काम करेगा। देखिए क्यों, क्योंकि यहाँ पर पहले बायर आया था और जो है ना प्राइस जो है ना यहाँ यहाँ पर Resistance का काम कर रही है। क्यों, एग्जाम्पल के लिए ये जो आपका पॉइंट है, ये आपका पॉइंट है, आपका ये फर्श है, समझिए ये फर्श है, ये पॉइंट क्या है आपका, ये फर्श का काम कर रहा है, फर्श का। और ये फर्श टूट जाता है और टूटने के बाद जो है ना प्राइस जो है ना, अगर आप फिर दोबारा आप इसके पास जाएंगे तो ये आपका जो है ना सीलिंग का काम करेगा, आपका छत का काम करेगा, यानी कि रिकाउट का काम करेगा। तो ये हो गया आपका Resistance, ये हो गया आपका support, ठीक है। आगे देखते हैं। और जब भी प्राइस देखिए इसके पास इस, इस लाइन को क्या कर रहा है, अब ये Resistance फेस कर रहा है पॉइंट बी को, और जैसे ही इसको ब्रेक करेगा, ब्रेक करेगा तो अगला पॉइंट कहाँ पर है, अगला पॉइंट यहाँ पर जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं इसको। तो देखिए सेम तरीके से प्राइस जो है ना यहाँ पर गया, इसको ब्रेक किया, ब्रेक करने के बाद जो है ना प्राइस यहाँ पर गया। तो ये कहाँ से काम करेगा, पहले पहले इसे रेस्पेक्ट देना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर इसको ब्रेक किया था, अब यहाँ पर ये Resistance फेस कर रहा है। अब प्राइस जो है ना यहाँ पर टाइम बिता रहा है, टाइम बिताने के बाद देखिए इसको ब्रेक किया, ब्रेक करने के बाद देखिए अगेन जो है ना दोबारा जो है ना यहाँ पर जो support बना था, बायर आया था, वही बायर एक्टिव हुआ और प्राइस जो ऊपर ले गया। आया समझ में, समझ में आ गया ना।
तो यहाँ पर हुआ क्या, देखिए रेजिस्टेंस जो है ना रिवर्स, इसने क्या किया, जो support था वो अगेन जो है ना रेजिस्टेंस का काम किया, उसको ब्रेक किया, तो फिर यहाँ पर ये support बन गया। तो यही चीज़ें होती है मार्केट में, जो support हुआ रहता है, यहाँ पर बायर एक्टिव था, यहाँ पर रेस्पेक्ट मिला, रेस्पेक्ट देने के ब्रेक किया, उसके बाद जो है ना अगेन जो है ना support बना, फिर ऊपर गया, ठीक है। अब आते हैं तो मार्केट में देखिए पहले जो है ना पहले जो है ना हायर हाई बनाता जाता है, तो एक जो है ना स्विंग हाई बनाता जाता है, स्विंग लो बनाता है, फिर हाई हाई बनाता है। तो जब भी इसके पास आएगा ना ये support का काम करेगा, ठीक है। तो इस बात को समझना है आप लोगों को। तो सेम तरीका से नीचे की तरफ आप देख सकते हैं प्राइस जो है नीचे आता है, फिर ऊपर जाता है, फिर नीचे आता है, फिर ऊपर जाता है। तो ये जो लेवल है ना ये रेजिस्टेंस का काम करेगा। तो इस प्रकार से इसका स्ट्रक्चर होता है, इसे इलियट वेव थ्योरी भी बोला जाता है। तो support resistance का इम्पोर्टेंस कहाँ पर है, तो उसका इम्पोर्टेंस है कि कोई भी लेवल में वो कितना टाइम बिताया है, ठीक है, वहाँ पर कितनी क्वांटिटी में ट्रेड हुआ है और हाल ही में ट्रेडिंग कैसी हुई है, ठीक है। तो ये तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट रोल अदा करती है कोई भी support resistance ड्रा करते हैं। तो देखते हैं आइए, तो सबसे पहले देख सकते हैं यहाँ पर प्राइस जो नीचे आया था, यहाँ पे support लिया था और प्राइस जो है ना ऊपर गया, फिर इसको रेस्पेक्ट मिला, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर रेस्पेक्ट मिला। अब प्राइस यहाँ पर टाइम बिताया, टाइम बिताने के बाद यहाँ देखिए यहाँ पर ब्रेकआउट एंट्री मिला। सेम अपोजिट यहाँ पर देख सकते हैं प्राइस जो है ऊपर से नीचे आया, रेजिस्टेंस मिला, support भी मिला और प्राइस जो है यहाँ पर कंसोलिडेशन किया और नीचे की तरफ ब्रेकआउट मिला, यानी कि यहाँ पर टाइम बिताया, ठीक है। तो ये हमने जान लिया। आगे देखते हैं, अब आता है प्राइस कंटिन्यू। आप देख सकते हैं ये कंटिन्यू तरीका से मोमेंटम आ रहा है, यहाँ से इधर से बाई, इधर से सेल कर रहा है, इधर से बाई, इधर से सेल, इधर से बाई, इधर से सेल। तो हम बोल सकते हैं थ्री टाइम्स तक ऊपर की तरफ सेलिंग और नीचे की तरफ बाइंग। जिस तरफ को ब्रेक करेगा, अब ब्रेक करने के बाद इसको रेस्पेक्ट दिया नहीं, अगर दोबारा फिर जाएगा तो ये रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करेगा। यहाँ पर किया, जो पहले support हुआ करता था वो रेजिस्टेंस हो गया, यानी कि चेंज इन पोलैरिटी, बदलाव हो गया यहाँ पर, ठीक है, इसी को बोला जाता है। आगे देखते हैं, सेम इसी तरीके से आप देख सकते हैं प्राइस में जो भी चीज़ें यहाँ पर support लिया है तीन बार तक और इसको ब्रेक किया, फर्स्ट टाइम रेजिस्टेंस, दूसरे टाइम रेजिस्टेंस, ब्रेक करने के बाद जो है जब भी इसके पास आएगा तो ये support का काम करेगा। देखिए ये रुकावट हो गया, इसी को बोला गया है। ये आपका फर्श है, फर्श ब्रेक किया तो ये आपका सीलिंग का काम करने का, जो शुरू में रेजिस्टेंस हुआ कर, शुरू में जो आ, सीलिंग हुआ करता था, ये आपका अब जो है ना फिर फर्श बन गया है, ठीक। आया समझ में? एक बार और समझा देता हूँ। जो पहले आपका फर्श हुआ करता था, फर्श, और ये सीलिंग हुआ करता था, अगर सीलिंग को ब्रेक कर दिया तो ये फिर फर्श बन जाएगा, ठीक। ये जो फिर सीलिंग हुआ करता था इसको ब्रेक करेगा तो फिर ये बन जाएगा। तो इसमें होता क्या है, मार्केट अगर ऊपर जाना रहेगा तो जो सीलिंग रहेगा वो फर्श बनता जाएगा, इस बात को ध्यान में रखिए।
तो इसी को बोला गया है टेक्निकल एनालिसिस। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं जो पहले रेजिस्टेंस हुआ कर ब्रेक कर देता है तो वो support का काम करेगा, यहाँ पर एंट्री होगा, यहाँ पर एंट्री होता है। सेम इस तरह से नीचे की तरफ बोला जा सकते हैं ये चेंज इन पोलैरिटी, यानी कि पोलैरिटी का सिद्धांत बोला जाता है। जो पहले support हुआ करता है अगर उसको ब्रेक करता है तो रेजिस्टेंस बनेगा, ये डाउन ट्रेंड में, ठीक, ये अप ट्रेंड में support बनेगा, जस्ट इसका ऑपोजिट है। तो यही खेल है हॉरिजॉन्टल लाइन का, support resistance का खेल। तो एग्जाम्पल के माध्यम से आप देख सकते हैं। देखिए प्राइस यहाँ पर support लिया, support लिया और प्राइस तीन बार भी support लिया, तीन बार चौथी बार में ब्रेक किया, इसको रेस्पेक्ट नहीं दिया, ब्रेक कर दिया। अब आज जब भी इसके पास आई, इसके पास इस रेट पर आएगा प्राइस, यहाँ पर रेजिस्टेंस का काम करेगा, किया, देखिए घूम के आया या कि नहीं, उसके बाद नीचे आया, ठीक है। तो ये है एक्ट करने का तरीका, प्राइस कैसे support और रेजिस्टेंस में एक्ट करता है, कैसे जो है ना डिमांड सप्लाई जो है ना काम करती है। तो जो पहले डिमांड हुआ करता था, इसलिए यहाँ पर मैंने फर्श और सीलिंग का, जैसे आपका घर का ये मकान है, घर का मकान है, तो इस प्रकार से जो ये सीलिंग है, ये फर्श है, उसी तरीके से आपको चेंज इन पोलैरिटी में आपको समझना है कि ये चीज़ें कैसे काम करती है। आने वाले वीडियो में हम support resistance ट्रेड लाइन के माध्यम से ड्रा करना सीखेंगे और उसमें मैं बताऊंगा कि कैसे ट्रेड लाइन में support resistance खींचा जाता है। तो आप लोगों को ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। यदि आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।